नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra, Janpath on the spot में आपका स्वागत है। दिल्ली के अंदर किस तरीके से काम के मामले में जो काम किए जाने चाहिए उनके मामले में किस तरीके से रोड़ा अटकाया जाता है, ये एक बड़ा मामला है। दिल्ली सरकार अपने केवल जो आम आदमी पार्टी, जो पार्टी और पार्टी के कार्यकर्ता और पार्टी के जो कर्ता धर्ता है, सिर्फ उन्हीं से जुड़े काम करती है, सिर्फ मुफ्त मुफ्त की रेवड़ियां बांटती है। इसके अलावा कोई काम दिल्ली सरकार के अंदर नहीं हुआ है, ना होता है। ये मामला हम इसलिए भी कह रहे हैं कि जिस तरीके से सरकार बार-बार जो arvindkejriwal हैं ये हल्ला मचाते रहते हैं कि उन्हें कोई काम नहीं करने देता है, उन्हें अफसर काम नहीं करने देते हैं, लेकिन ये सारी बातें हवा हवाई ही होती हैं। क्योंकि दरअसल देखा ये जाए, अगर गौर से इन चीजों को गौर किया जाए इन पर, तो पता चलता है कि सरकार खुद ही कोई काम नहीं करना चाहती। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि अभी जो दिल्ली के उपराज्यपाल हैं वी के सक्सेना, उन्होंने एक ऑर्डर पास करके ये कहा कि कानून मंत्रालय के अंदर, जो दिल्ली सरकार का जो कानून मंत्रालय है उसके अंदर बहुत सारी फाइलों को जो मंत्री महोदय हैं, यानी कि जो गहलोत साहब हैं, वो उन्हें दबाकर बैठे हैं और कई महीनों से उन फाइलों को बाहर ही नहीं निकाला गया, या यूँ कहे कि उन पर किसी तरीके की कोई कार्रवाई या टीका टिप्पणी करने के लिए उन फाइलों को आगे चलाया ही नहीं गया। और ये बड़ी महत्वपूर्ण फाइलें थी जिनका आगे बढ़ना बहुत जरूरी था, जिसकी वजह से जो जीएनसीटीडी एक्ट है उसकी कहीं ना कहीं जो रूल्स थे उनकी अवहेलना की जा रही थी। ये एक बड़ा मामला था। लेकिन जब ये सारी चीजें सामने आई, इसका भंडाफोड़ तब हुआ जब दिल्ली सरकार के ही लॉ डिपार्टमेंट के जो प्रधान सचिव हैं उन्होंने एलजी साहब को एक पत्र लिखा, तब इस बात का खुलासा हुआ और उन्होंने एलजी से मांग की कि इन फाइलों को जल्दी से जल्दी निपटाने के लिए और अपने जो, जो कानूनी अधिकार जो एलजी साहब के पास हैं उनका निर्वहन करते हुए इन फाइलों को जल्दी से जल्दी निपटाया जाए। ये एक बड़ा मामला था। आप समझिए कि किस तरीके की फाइलें थी। दरअसल कानून विभाग यानी लॉ डिपार्टमेंट पर एलजी का बड़ा एक्शन इसके बाद सामने आया है। लॉ डिपार्टमेंट में लंबे समय से पेंडिंग सभी फाइलों को एलजी ने वापस मांग लिया है। एलजी के कानून, एलजी ने कानून की अनदेखी का आरोप लगाया और ऐसी सभी पेंडिंग फाइलों को तीन दिन के अंदर वापस करने के आदेश दिए दिल्ली सरकार को। अभी अभी जो एक और बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है कि खुद arvindkejriwal ने भी इस मामले पर काफी गंभीरता दिखाई और संज्ञान लेते हुए, हालाँकि उन्होंने इसका जिक्र नहीं किया कि क्यों किया है, लेकिन खबर यह है कि जो कानून मंत्री कैलाश गहलोत हैं उनको कानून मंत्रालय उनसे छीन लिया गया है और उनसे छीनकर आजकल जैसे कभी मनीष सिसोदिया के साथ होता था, आजकल दिल्ली सरकार में नंबर दो के पद पर बैठी आतिशी मार्लेनो को दे दिया गया है। यानी कि आतिशी मार्लेनो के पास जो मनीष सिसोदिया की जो, अ, पोजीशन थी उस पर आज के समय में दिल्ली सरकार के अंदर आतिशी मार्लेनो आकर बैठ चुकी हैं और सारे उनके पास अब इतने सारे विभाग हो गए हैं, जो विभाग छीना जाता है या जो विभाग नया होता है वो सब आतिशी मार्लेनो को दे दिया जाता है। तो ये जो ऐसा, आ, आ, जो कैलाश गहलोत है उनसे जो लॉ डिपार्टमेंट छीना गया है, उनके ऊपर जो कार्रवाई arvindkejriwal ने की है, वो लॉ डिपार्टमेंट की मंत्री अब आतिशी मार्लेनो को बना दिया गया है और अस, आ, जो कैलाश गहलोत थे उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है, उनसे लॉ डिपार्टमेंट छीन लिया गया है। ये क्योंकि बहुत गंभीर मामला था और इससे कहीं ना कहीं सरकार की जो छवि है उस पर काफी बड़ा दाग लगा है, तो इसलिए उन पर भी कार्रवाई हो गई है। ये सूत्रों के हवाले से खबर है। तो अब हम आगे चलते हैं इस खबर में, आपको ये बताते हैं कि दरअसल हुआ क्या था इस पूरे मामले में। दरअसल कुछ दिन पहले कानून विभाग के प्रधान सचिव ने एलजी को, अ, lgvksaxena को एक रिपोर्ट भेजी थी, जिसमें उन्होंने कार्य संचालन के नियम 19 सेक्शन 5, 19 सेक्शन 5 को लागू करते हुए एलजी से, अ, अपना, अपना एक्शन लेने के लिए कहा गया था कि वो इस पर एक्शन लें, क्योंकि फाइलों को, अ, अभी जो मंत्रालय के जो मंत्री हैं वो दबाकर बैठ जाते हैं और वो फाइलों को नहीं निकालते हैं, तो एक्शन लेने की उनसे गुजारिश की गई थी। प्रधान सचिव ने यह आशंका जताई थी कि इन फाइलों पर कार्रवाई में देरी के चलते किसी भी दिन दिल्ली सरकार और हाई कोर्ट के बीच कानूनी विवाद की स्थिति पैदा हो जाएगी। ऐसे में नियमों का हवाला देते हुए जीएनसीटीडी एक्ट के सेक्शन 19 सेक्शन जे के तहत उन्होंने lgvksaxena, सीएम, अ, arvindkejriwal और चीफ सेक्रेटरी, अ, नरेश, अ, कुमार के, को इस संबंध में एक रिपोर्ट भेजी थी, जिसमें बताया गया था कि न्यायिक, अ, जो बुनियादी न्यायिक ढांचे पर पड़ रहे असर और उसकी वजह से हो रहे लोगों के उत्पीड़न को ध्यान में रखते हुए lgvksaxena ने गुरुवार को यह आदेश जारी कर दिया। ये सारी चीजें होने वाली थी, इसलिए उन्हें ये एक्शन लेने के लिए lgvksaxena से गुजारिश की गई थी। गुजारिश किसने की थी? जो लॉ डिपार्टमेंट के प्रधान सचिव हैं उनकी तरफ से। बाकायदा इसके लिए एक लेटर लिखा गया था lgvksaxena के लिए। और जब ये सब बातें पता चली, बाकायदा उसमें उन फाइलों का भी हवाला दिया गया था जो फाइलें लंबे समय से पेंडिंग थी। अशोक गहलोत जिन्हें जिन फाइलों को दबा कर बैठे थे, एक बड़ा मामला था। आप समझिए, एक मंत्री फाइलें ही नहीं निकालता है, ऊपर से ये आरोप लगाते हैं कि एलजी और दूसरे तरीके के जो अधिकारी हैं उन्हें काम करने नहीं दे रहे। लेकिन काम तो तब होगा जब फाइलें इनके टेबलों के नीचे से निकले। इन्होंने बहुत फाइलें दबा के बैठे हैं, सिर्फ ये अपने काम की बात करते हैं, इसके अलावा कोई काम नहीं करते। ये बड़ी बात है। तो अब इस सारे मामले पर जब बवाल मच गया, अब ये फाइलें हम आपको ये भी बताते हैं कि ये सारी फाइलें कौन-कौन सी थी। ये फाइलों में जो सबसे महत्वपूर्ण फाइल थी, हाईकोर्ट के रिटायर्ड चीफ जस्टिस और जजों का अलाउंस बढ़ाने से संबंधित फाइलें जुलाई 2023 से पेंडिंग है, जिन्हें जो लॉ डिपार्टमेंट के मंत्री हैं कैलाश गहलोत, वो दबा के बैठे थे इस फाइल को, इन फाइलों को। इसके अलावा रोहिणी सेक्टर 26 के अंदर एक जिला न्यायालय यानी कि एक कोर्ट बनाया जाना था। इस कोर्ट परिसर के निर्माण से संबंधित फाइल 17 अगस्त 2023 से दबाकर रखी गई है, जिसको बाहर नहीं निकाला गया। ये एक बड़ा मामला था। आप समझिए कि इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना है और उस पे उस पे अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ और जुलाई और अगस्त से ये सारी फाइलें दबाकर बैठे थे मंत्री कैलाश गहलोत। अब इस सारे मामले पर जब बवाल मचा, एलजी ने ये सारी फाइलें 3 दिन के अंदर अपने पास मंगा ली हैं, तो इसमें दिल्ली सरकार की प्रतिक्रिया आना बड़ा स्वाभाविक था और आई भी। उधर इस मामले पर केजरीवाल सरकार की तरफ से जो प्रतिक्रिया आई है उसमें उसमें उन्होंने कहा है कि न्यायिक प्रक्रिया में अड़चन डालने के आरोपों को सिरे से केजरीवाल सरकार ने खारिज कर दिया है। उल्टा उन्होंने ये कहा कि सरकार ने दावा किया कि केजरीवाल सरकार ने जुडिशियल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर अब तक का सबसे ज्यादा निवेश किया है। और एक बड़ी हास्यास्पद बात आपको बता देते हैं जिस पर जरा गौर कीजिएगा, ये सारी चीजों के ऑनलाइन आपको डेट मिल जाएगी, कब इसका प्रोजेक्ट पास हुआ, कब ये बनाया गया, कहां पर बनाया गया, कौन इसको सरकार के टाइम पे बनाया, सब चीजें गूगल पर भी मौजूद हैं। आप जरा गूगल कर लीजिएगा। अगर कोई झूठ बोले तो उसको पकड़ना चाहिए, उसके बारे में जरूर सच्चाई सामने लानी चाहिए। तो हम ये ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि केजरीवाल सरकार ने जो दावा किया है उसमें कहा गया है कि इसी सरकार के कार्यकाल में दिल्ली के अंदर वर्ल्ड क्लास कोर्ट परिसरों का निर्माण किया गया। जरा सोचिएगा इस बारे में, जरा देखिएगा जरूर। राउज एवेन्यू कोर्ट, बताइए, Rouse Avenue court, Karkardooma court, court परिसरों के अलावा हाई कोर्ट के अलग-अलग ब्लॉक और तीस हजारी कोर्ट के पास नए कोर्ट परिसर का निर्माण।
जो इसी सरकार ने कराया है, दावा कर रही है केजरीवाल सरकार, इससे पहले उन्होंने साथ में ये भी जोड़ दिया हमने कराया है, और इससे पहले जुडिशियली इंफ्रास्ट्रक्चर पर कोई किसी तरीके का निवेश होता ही नहीं था। जबकि ये सारी जो चीजें ये बता रहे हैं, ये शीला दीक्षित सरकार के टाइम पे ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया गया था। इसमें से एक भी इंफ्रास्ट्रक्चर केजरीवाल सरकार के समय पर नहीं तैयार किया गया। ये एक बड़ी बात है, आप इसको जरूर चेक कीजिएगा कि आखिर झूठा कौन है। ये बड़ी बात है। ये सिर्फ, ये सिर्फ ऐसी चीजें करते हैं जिन, जिन, जिस, जिस इंफ्रास्ट्रक्चर का शीला दीक्षित सरकार जाने के बाद इन्होंने उद्घाटन भी किया, उसे भी अपने खाते में डाल लिया, जबकि इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे दिल्ली के अंदर जीरो काम हुआ है, कोई काम हुआ ही नहीं है। तो आप समझिए कि इतने बड़े मामले के बाद जब उसके ठीक अगले दिन एलजी के फाइलें मांगने के ठीक अगले दिन अपने ही मंत्री कैलाश गहलोत को चलता कर दिया जाए, तो आप समझिए मामला कितना गंभीर था। लेकिन इसके बावजूद केजरीवाल, केजरीवाल सरकार अपनी वाहवाही करने से बाज नहीं आ रही है। बात बहुत बड़ी है, निकली है तो दूर तक जाएगी। आप जरूर इस बारे में जांच कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा कौन सा कोर्ट परिसर और कौन सा निर्माण केजरीवाल ने कराया है। बहुत बड़ी बात है। अगर आपको मेरी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपना, अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।